आज मैं इस वीडियो में कोई क्रिटिक्स के जैसे या फिर एक पब्लिक रिएक्टर जैसे बात नहीं करने वाला हूँ। इस वीडियो में जो मैं अपना रिएक्शन देने के लिए जा रहा हूँ वो पर्सनल ही नहीं, बहुत ही ज्यादा पर्सनल रिएक्शन है। मैंने फिल्म देखी है जी फाइव पे, Murder at Teesri Manzil 302। ये फिल्म देखने में मुझे क्या फील हुआ, मुझे अपने वो स्कूल डेज याद आ गए जब दोपहर को स्कूल से वापस आकर के यूनिफॉर्म पहने रहता था और उसी में जो है अपना लंच लिया करता था। और उस वक्त में जो भी मूवीज आती थी स्क्रीन पे और जितनी भी समझ आती थी, भाई वो वाला जो टाइम था ना वो पूरी तरह से वापस आ गया है। फिल्म आज से तेरह साल पहले आई थी लेकिन रिलीज नहीं हुई और I hope कि ऐसे बहुत सारे स्टार्स की फिल्म होनी चाहिए जो कि उनके इस दुनिया में ना रहने के बाद भी कुछ ऐसे फिल्म जो हमने ना देखी हो उसे जो है रिलीज किया जाए। ऐसा अगर हो तो वो एक तरह का रीलिव हो जाता है और ये फिल्म भी मुझे बिल्कुल वैसे ही रीलिव करा गया है। देखो, irrfan khan को आपने रोग में देखा होगा, आन मैन एट वर्क उसमें भी देखा होगा। मुझे उस वक्त में irrfan khan कुछ ज्यादा समझ में नहीं आते थे, लेकिन इतना समझ में आता था कि ये जिस फिल्म में होते हैं वो फिल्म कुछ अलग ही ऑफ बीट होती है। आज जब फिल्म को देखना, समझना और एंजॉय करने लगा हूं, आज समझ में आता है कि वो कितना अलग तरह का मूवी हुआ करता था और irrfan khan उस टाइम पे अपना जो परफॉर्मेंस देते थे वो कितना डिफरेंट होता था। इस कहानी में भी irrfan khan जो है एक कॉन्ट्रैक्ट किलर समझ लो या फिर एक ऐसा बंदा जो भाई बाहर बैंकॉक में जा करके अपना एक अलग ही तरह का दुकान खोल के बैठा है और जिसके वॉइस मेल को सुनने के बाद में आप बोलोगे ये ट्रूली इंडियन है, क्योंकि जिस तरीके से इसने वॉइस नोट छोड़ा है अपने कॉलर्स के लिए वो भाई बहुत ही ज्यादा एंगेजिंग और बहुत ही ज्यादा अटेंशन ग्रैब करने वाला है। थोड़ा सा आपको दिक्कत होगा इनके कैरेक्टर के नाम को समझने में, कई बार लोग इसे सहयोगी कहेंगे, कई बार चांद कहेंगे और कई बार जो है लोग इसे शेखर कहेंगे। अब बात करते हैं इस फिल्म में जो हीरोइन है उसकी। ये हीरोइन मैं दिल से बताऊं तो मुझे बिल्कुल भी नहीं अच्छी लगती थी और बहुत ही ज्यादा अगली फील होती थी और मैं सोचता था कि यार ये इस तरह की हीरोइंस होती क्यों है, लेकिन बाद में जब धीरे धीरे ट्रेंड समझ में आने लगा तो समझ में आया कि जो थोड़ी अगली होती है लेकिन हॉट होती है उसे उस टाइम के फिल्मों में जो है बहुत ही डिफरेंट तरह का रोल दे देते थे या फिर उनको आइटम सॉन्ग में नचवा लेते थे। ये बंदी वही है, उनको मैंने अ वेडनेसडे में भी देखा है। इसके अलावा कुणाल खेमू वाली मूवी जिसमें इमरान हाशमी भी होता है और ये भी रहती है वहां पे, तो भाई वो कलयुग फिल्म के अंदर में भी देखा है इनको और इनकी आवाज मुझे बहुत ही बेकार लगती थी, लेकिन पता नहीं क्यों ये मूवी जो है मैं पूरे दिल से और पूरे सपोर्ट के साथ में देख रहा था, मुझे वो उतना ज्यादा खटकी नहीं। फिर भी ये फिल्म में जो है लीड रोल प्ले कर रही है, बहुत ही मिस्टीरियस गर्ल बनी हुई है। ये एग्जैक्टली बीवी है, मॉडल है, मर चुकी है या जिंदा है, ये आपको खुद से ढूंढना पड़ेगा फिल्म देखते हुए। अब बात करते हैं Ranveer Shorey की। Ranveer Shorey ने हमेशा से अपना एक अलग अपीयरेंस रखा है, उनकी शक्ल सूरत कभी भी मायने नहीं रखती जब उनकी एक्टिंग सामने आती है। उस टाइम पे ये बहुत ज्यादा इग्नोर किए गए थे, आज जो है इनको बहुत ज्यादा मजे हुए कलाकार माने जाते हैं। अब फिल्म यहाँ पे थ्रिल एंड मर्डर मिस्ट्री के बारे में है तो इसमें तो पुलिस वाले का होना बनता है। अब इसमें आपको पुलिस वाले बने हुए वो शख्स दिखेंगे जो भाई आज के जमाने में गुमनाम हो चुके हैं, सोशल मीडिया से अपने आप को दूर कर लिया है और लोग इनको आज भी ढूंढते हैं इनके गाने के वजह से। इनका एक गाना था मेरे बचपन में बहुत ज्यादा प्ले होता था, आ भी जा ए सुबह आ भी जा। बात कर रहा हूँ यहाँ पे Lucky Ali की। Lucky Ali के गाने के फैन अगर आप हो तो भाई आप Lucky Ali को यहाँ पे इग्नोर नहीं कर सकते। और उनका कैरेक्टर उस जमाने में इस तरह का गाली दे दे, यानी जब इमरान हाशमी के फिल्म को पॉन माना जाता था, इस तरह के हीरोइंस की मूवी जब भी लगती थी बच्चों को टीवी से दूर कर दिया जाता था, उस टाइम पे जो है इनके मुंह से इस तरह की गाली निकलना बहुत ही बड़ी बात थी। तो भाई इसमें आपको वो सारे लोग दिखेंगे जो अब आपको नहीं दिख रहे हैं। और खास करके irrfan khan के परफॉर्मेंस को अगर आप मिस कर रहे हो तो आप जाकर के इस मूवी को देख सकते हो। आपको ये मूवी थ्रिल भी करेगी, सस्पेंस बनाए रखेगी, एंड तक आपको खींच करके लेकर जाएगी। हाँ, लेकिन कुछ कुछ जगह पे आप बोलोगे कि इतना सिली सीन कैसे बना सकते हैं, जैसे कि Lucky Ali irrfan khan को पकड़ने ही वाला होता है और वहां पे सीन के साथ कुछ ट्विस्ट हो जाता है और जो कि बहुत ही नॉर्मली दिखा दिया गया है। उस सीन को लेकर के थोड़ा मैं भी यार, तो ये तो हो गई एक्टर के बारे में, परफॉर्मेंस के बारे में, कहानी के बारे में। अब बात करते हैं कि आपको स्क्रीन प्ले, स्क्रीन प्ले आपको नॉस्टैल्जिया फील करवा सकती है। और इस मूवी को आप आराम से दोपहर को खाना खाने के बाद में बैठ करके अगर देखोगे तो यकीन मानो आपको अपने बचपन का वो टाइम पूरे तरह से रिलिव हो जाएगा। ये मूवी देख करके आप एंटरटेन हो गए या नहीं? बिल्कुल हो गए। गाने जो है उस टाइम के हिसाब से आपको एक एक गाने चार मिनट से ऊपर के मिलेंगे। इस फिल्म को आप फैमिली के साथ में नहीं देख सकते। बहुत ही ज्यादा बोल्ड, हॉट, सेक्सी, सिजलिंग, ये सारी चीज अगर मैं कहूं सीन्स के बारे में तो भाई ये सारी चीज सही होगी। और ये मूवी किसी भी एंगल से फैमिली के साथ देखने के लिए नहीं है। लेकिन अगर आप आर्ट को पसंद करते हो, irrfan khan की परफॉर्मेंस को मिस कर रहे हो, उस टाइम को मिस कर रहे हो, और 2007, 8, 9 के टाइम पे किस तरह का स्क्रीन प्ले होता था, कैसा डायरेक्शन होता था, उस टाइम के सेटअप क्या होते थे, उस टाइम पे किस तरह के सीजीआई यूज होते थे और होते थे भी या नहीं, ये भी आपको देखने को मिलेगा। स्पेशली उस सीन के बारे में बात कर रहा हूं जब irrfan khan गाड़ी में बैठ करके हीरोइन से बात कर रहे होते हैं और बैकग्राउंड में जो है पटाखे फूट रहे होते हैं। उसका साउंड और पटाखे का फूटना मुझे नहीं लगता कि वो कोई सीजीआई था, वो देखा जाए तो एक सही टाइम पे सही मोमेंट को कैच करना था। आपको क्या लगता है उस सीन के बारे में कमेंट सेक्शन पे जाकर के बताना। That was my honest reaction for this content. What's your take, please do comment. आप चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल का बटन दबा लो। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।